तो आज की इस वीडियो में बिहार बोर्ड के बच्चों के लिए ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं वेक्टर से, जो कि लॉन्ग में पूछे जाएंगे। यदि इस वीडियो को छोड़ते हो ना, बाद में अफसोस करना पड़ेगा। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं जो कि आपके लॉन्ग में प्रश्न पूछे जाते हैं, इसे छोड़िएगा ना, बहुत अफसोस करिएगा। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो को अंत तक देखिएगा, सारे क्वेश्चन इसमें कई इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं, अच्छे से पढ़ लेना ताकि एग्जाम में आ जाए तो जा करके ही जहां 10 मिनट समय लगेगा एक क्वेश्चन करने के लिए, आप 2 मिनट में कर लें। तो रिवीजन करते रहिए, मेहनत करते रहिए, हम डेली वीडियो लाते रहेंगे, आप डेली देखते रहिए, समझते रहिए, डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज चलते रहेगा। हम कोशिश कर रहे हैं कि 2 वीडियो अपलोड करें, तो ट्राई करेंगे, मेहनत करेंगे, ठीक है। आप लोगों के लिए जरूर कुछ ना कुछ तो करेंगे, मेहनत करेंगे। चलो आज की इस वीडियो को अच्छे से देखो, समझो, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए देखिए, आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि सदिश two i vector plus four j vector minus five k vector और lambda i vector plus two j vector plus three k vector के योगफल के अनुदिश इकाई सदिश तथा सदिश i vector plus j vector plus k vector का अदिश गुणनफल का मान एक है, तो लेमडा का मान ज्ञात कीजिए। देखिए ध्यान से देखना होगा क्वेश्चन को, तभी समझ में आएगा। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज की इस वीडियो में सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वेक्टर के, लॉन्ग और शॉर्ट दोनों के लिए है, कहीं भी पूछा जा सकता है, बिहार बोर्ड है भाई साहब, ठीक है। छोटा सा भी क्वेश्चन लॉन्ग में पूछ लेता है, बड़ा सा भी क्वेश्चन शॉर्ट में पूछ लेता है। तो हम लोग तो मार्क्स से मतलब है, तो हम सब क्वेश्चन को अच्छे से करना सीखेंगे, मार्क्स तो आ ही जाएगा बनाओगे सही तो, ठीक है। तो देखो इसे हल कैसे करेंगे, ध्यान देना। सबसे पहले एक बार क्वेश्चन पढ़ लो फिर से। बोल रहा है कि इतना और इतना का योगफल, क्या बोला है, योगफल, तो योगफल निकालो। मान कर चलते हैं कि इसका नाम नहीं दिया गया है, तो हम इसको ए वेक्टर और इसको बी वेक्टर मान लेते हैं और इसको लिख लेते हैं। ए वेक्टर का मान है two i vector plus four j vector minus five k vector, ठीक है। और बी वेक्टर का मान है lambda i vector plus two j vector plus three k vector, ठीक है। अब यहाँ से हम योगफल निकालते हैं, यानी A vector plus B vector दोनों का जोड़ देते हैं। कैसे जोड़ेंगे तो देखो आई आई के साथ तो क्या होगा, यहाँ से टू प्लस यहाँ पर लेमडा बचेगा तो लेमडा, और ये होगा आई वेक्टर। चार और दो छः, तो जे है तो जे वेक्टर के साथ माइनस पाँच में से तीन जाएगा तो माइनस दो होगा, ये हो जाएगा के वेक्टर। हमने डायरेक्ट जोड़ लिया, सबको जोड़ने आना चाहिए, ठीक है। तो योगफल तो निकाल लिए, आगे बोला है कि अनुदिश इकाई सदिश, यानी ये जो आया है इसका इकाई सदिश बताना है, वही निकाल देंगे इसका।
A vector plus B vector का इकाई सदिश क्या होता है, A square B square C square root अंदर, ए हो गया बी हो गया सी हो गया, दोनों को इसको तीनों को स्क्वायर कर देंगे तो टू प्लस लेमडा का स्क्वायर हो जाएगा प्लस सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा प्लस टू का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से इसको फाइंड करेंगे तो क्या होगा, ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे ना, ए का स्क्वायर टू एंड टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा चार, प्लस लेमडा स्क्वायर और टू ए बी तो हो जाएगा फोर लेमडा। डायरेक्ट कर दिए, सबको करने आना चाहिए। सिक्स का स्क्वायर छत्तीस और टू का स्क्वायर फोर, ये हो गया आपको इकाई सदिश। अब चलते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब आगे क्या बोला है, तथा सदिश इतना का अदिश गुणनफल का मान एक है। कहने का मतलब है कि जो A vector plus B vector, A vector plus B vector के अनुदिश इकाई सदिश है A vector plus B vector के साथ में इसको क्या करना है, गुणनफल करना है। क्या है, I plus J plus K vector. इसको जब गुना किया जा रहा है तो एक मिल रहा है, क्या मिल रहा है, एक। बस सिंपल सा इसका मान लिख करके गुना करा के आंसर ला दो। तो A vector plus B vector का मान ऊपर देखो दिया गया है, two plus lambda I vector plus six J vector minus two K vector, और इसका वैल्यू दिया गया है रूट अंदर four plus lambda square plus four lambda plus छत्तीस प्लस चार। इसको हम लोग को यहीं पर जोड़ देना चाहिए था, चलो कोई नहीं यहाँ पर जोड़ देंगे, ठीक है। आई वेक्टर, यहाँ वेक्टर छूट रहा है, I vector J vector K vector equal to one. यहाँ से क्या करते हैं, आई वेक्टर को आई वेक्टर के साथ, जे को जे के साथ, के को के साथ गुना करा देते हैं। तो क्या होगा, ध्यान देना, टू प्लस लेमडा वेक्टर को आई वेक्टर के साथ करेंगे तो टू प्लस लेमडा हो जाएगा, क्योंकि I vector into I vector I ही होता है, क्रॉस होता है, क्रॉस तो सेम होता है यानी वन होता है। I vector cross I vector one होगा। सिक्स जे और जे ये सिक्स हो जाएगा, और माइनस टू के और के ये माइनस टू हो जाएगा। नीचे क्या है, lambda square plus four lambda, इनको ऐड कर दो, फोर्टी या फोर्टी फोर हो जाएगा, सबको जोड़ दिए और इक्वल में वन। इसको अब क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। तो क्या हो जाएगा, जब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो ये माइनस प्लस कट जाएगा, ऊपर से बच गया लेमडा प्लस सिक्स और नीचे, नीचे क्या ये है ना, एक स्टेप लिख लेते हैं, नहीं तो क्या करते हैं ना यहाँ पर ऐसे ना करके ऐसे कर लेते हैं, कि lambda plus six equal to one से इतना से करेंगे इतना ही होगा, lambda square four lambda plus forty four. अब क्या करते हैं, दोनों तरफ यहाँ पर लिखेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर। आखिर वर्ग क्यों कर रहे हैं पता चल रहा होगा आप लोग को ज़रूर, क्योंकि इस रूट को हटाना चाहते हैं। तो लेमडा प्लस सिक्स का स्क्वायर और यहाँ भी lambda square plus four lambda plus forty four का स्क्वायर। तो यहाँ से क्या हो जाएगा भाई साहब, लेमडा प्लस लेमडा का square lambda square B square यानी छः का स्क्वायर छत्तीस, two A B two A lambda और बी यानी छः दूनी बारह लेमडा हो जाएगा। यहाँ से lambda square plus four lambda plus forty four, lambda square lambda square ख़त्म। यहाँ से देखो तो बारह लेमडा और ये प्लस फोर लेमडा है तो माइनस फोर लेमडा और ये चौवालीस और ये प्लस तर जाएगा तो माइनस। यहाँ से देखो एट लेमडा इक्वल टू चौवालीस में से आठ छत्तीस जाएगा आठ, यहाँ से आठ आठ कटा देंगे एक बार में, लेमडा का जो मान होगा एक होगा। ये देखो आपका आंसर, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। और जो आपका क्वेश्चन बैंक में बनाया गया है उसके ऊपर निर्भर मत रहना, उसमें गलत गलत बना देता है लोग, क्वेश्चन भी गलत लिख देता है। जाकर मिलाना 2009 में कि 10 में पूछा गया प्रश्न है, क्वेश्चन बैंक का ही है, ये प्रश्न को गलत बनाया वहाँ पर, चेक कर लेना, ठीक है। जब सही से बनाओगे तो गलती कहीं पर किया है, हम तो उसका सोल्यूशन नहीं देखे, सिर्फ क्वेश्चन देखे, लास्ट में आंसर मिला रहे देखे कि साला आंसर तो गलत दिया है, ठीक है। तो क्वेश्चन बैंक के बुक पर डिपेंड न रहो, अपने टीचर से समझ लो एक बार जिसमें डाउट होता है, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन नंबर वन समझ में आ गया होगा। ये लॉन्ग में भी आ सकता है, शॉर्ट में भी आ सकता है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिखाते हैं तो ये देखो दो नंबर, ये वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। बोल रहा है कि यदि A vector comma B vector एवं सी वेक्टर तीन सदिश है एवं A vector plus B vector plus C vector बराबर जीरो, तो सिद्ध करें कि A vector cross B vector है, क्रॉस नहीं होगा यहाँ पर इक्वल होगा। देखो हम बुक में ऐसा ही दिया था, हम भी लिख लेते गलती से, नहीं पढ़ते तो गलती ही लिखते, ठीक है। तो क्वेश्चन गलत गलत देता है बुक में भाई साहब, ठीक है। A vector cross B vector equal to B vector cross C vector equal to C vector cross D vector proof करना है, मतलब तीनों इक्वल प्रूफ करना है। और बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन में आपका, क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चन को गलत लिखा गया है, ठीक है ना, तो उस पर डिपेंड ना रहो भाई, ठीक है, वो लोग कुछ भी करा देगा लोग। अब ये देखो इसको सॉल्व करते हैं।
बहुत इजी है, ठीक है ना। तो चलो सबसे पहले जो गिवन है A vector plus B vector plus C vector बराबर जीरो, इसको लिखो एक बार। A vector plus B vector plus C vector बराबर आपको जीरो दिया गया है। इसी की मदद से आपको ये प्रूफ करना है। हम क्या करते हैं कि A vector plus B vector का मान निकाल लेते हैं। ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। हम यहाँ देख रहे हैं कि पहले बी चाहिए, ए के साथ बी चाहिए, तो हम क्या करते हैं दोनों तरफ इसमें बी से गुना कर देते हैं। तो लिखेंगे अगले स्टेप में कि दोनों तरफ, दोनों तरफ बी से, ये सब लिखना, ठीक है ना, एग्जामिनर खुश रहता है इससे, गुणा करने पर तो क्या हो जाएगा, A vector plus B vector cross B vector, क्योंकि बी से गुना करा रहे हैं दोनों तरफ, इधर भी करा देंगे तो करा दीजिए, हो गया। अब क्या करते हैं, इनको इनके साथ गुना करते हैं, A vector cross B vector plus इसको करेंगे B vector cross B vector equal to, ये देखो minus C vector cross B vector है ना, इसे आप प्लस में B vector cross C vector लिख सकते हो। जैसे पलटोगे साइन चेंज हो जाता है। यदि मान लो कि A A vector cross B vector है ना, यदि इसे हम चेंज करेंगे B vector cross A vector लिखेंगे तो माइनस लग जाएगा, यदि माइनस हो तो प्लस हो जाता है, मतलब पलटोगे तो चेंज होता है साइन। तो यहाँ से आप लिख सकते हो बात कि जो minus C vector cross B vector का वैल्यू जो हो गया B vector cross C vector, ये पलटने की वजह से प्लस में हो जाता है, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे तो A vector cross B vector, B vector cross B vector क्या होगा, जीरो हो जाएगा। क्या होगा, जीरो होगा। समझ रहे हो ना, बात को ध्यान रखो, क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अब क्या होगा, यहाँ से, यहाँ से बच जाएगा आपका B vector cross C vector, ठीक है, ठीक है। तो अब चलो इसको करेंगे A vector cross B vector equal to B vector cross C vector हो जाएगा, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हमें आ गया, इसको मान लो समीकरण फर्स्ट। अब देखो आगे बढ़ते हैं, हमें सी भी चाहिए, तो हम क्या करते हैं, लिखेंगे पुनः, पुनः जो गिवन है ना दिया है, A vector plus B vector plus C vector बराबर जीरो। तो यहाँ से क्या करते हैं इस बार, A vector plus B vector equal to minus C vector, ठीक है। अब सी लाना है ना, तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ सी से गुना कर देंगे, दोनों तरफ सी वेक्टर से गुणा करने पर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा A vector plus B vector cross C vector, और यहाँ से भी C vector cross C vector. अब क्या हो जाएगा, इसको करेंगे A vector cross C vector plus B vector cross C vector और इसका वैल्यू जीरो। यहाँ से करेंगे तो ध्यान देना, A vector cross C vector और B vector cross C vector equal to zero है। अब यहाँ से क्या करते हैं हम कि ए वेक्टर नहीं, ए वेक्टर नहीं, B vector cross C vector, इसको हम इधर लाएंगे तो क्या लग जाएगा, minus A vector cross C vector. अब आपको सर कैसे कर रहे हो, तो देखो हमें यहाँ पर ए है, यहाँ पर भी सी ए प्रूव करना है यार, यहाँ पर ए होगा, ठीक है, क्वेश्चन में गलत लिखा था, C vector cross A vector prove करना है, ठीक है। तो क्या हुआ, हमें प्रूव करना है कि सी और ए को बराबर मिलाना है तीसरे साइड में, इसलिए हमने क्या किया, इसको हम अलग कर लिया, यहाँ से B vector cross C vector रखे और इसको इधर लेकर आ गए। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, B vector cross C vector equal to, पलट देंगे तो माइनस से क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, C vector into A vector हो जाएगा। अब ये हो गया समीकरण सेकंड। अब क्या करते हैं, समीकरण फर्स्ट तथा सेकंड से देखो तो हम यहाँ देख रहे हैं कि B vector cross A vector cross B vector B vector cross C vector के इक्वल है, ये वाला इसके बराबर है और ये वाला, ये वाला इसके बराबर है। तो हम क्या लिखेंगे, A vector cross B vector बराबर है कौन, B vector cross C vector के, तो ये भी इसके बराबर है, तो ये भी हो जाएगा C vector cross A vector. ये हो गया आपका आंसर। I hope कि आप लोग को अच्छे से समझ में आया होगा। थोड़ा बहुत क्वेश्चन में देखो, क्वेश्चन बैंक में गलती लिखते रहता है, ठीक है, तो उसके लिए ध्यान देना होगा आपको, नहीं तो फिर पछताना पड़ेगा भाई साहब, ठीक है। और एक बात बताएं, थोड़ा सा हमसे एक जगह मिस्टेक हुआ है, अभी याद आया हमें कि जो क्वेश्चन नंबर वन में यहाँ पर जो हम क्रॉस प्रोडक्ट लगाए हैं ना, यहाँ पर देखो अदिश गुणनफल का मान बोला है यार, यहाँ पर डॉट प्रोडक्ट होगा, ठीक है। हम ऐसे ध्यान नहीं दिए यहाँ पर, नहीं तो आपको इतना मिस्टेक नहीं होता, क्योंकि जब क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो सब तो जीरो हो जाता, डॉट प्रोडक्ट है तो I vector into I vector one होता है, तो उसके लिए जगह पर ऐसा है, मन में तो था लेकिन लिखा गया था क्रॉस, बार बार क्रॉसिंग बोल रहे, तो उसके लिए सॉरी दिल से, ठीक है ना, सुधार कर लेना आप लोग, ओके। तो क्वेश्चन नंबर टू तक कंप्लीट होता है। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। अब देखिए आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है कि सिद्ध करें कि A vector cross B vector का square plus A vector dot B vector का square equal to A square into B square. ये क्वेश्चन देखो शॉर्ट में आएगा, लॉन्ग में तो मेरे ख्याल से नहीं पूछा जाएगा कभी भी, ठीक है, लेकिन ध्यान से करना है, शॉर्ट भी तो शॉर्ट ही होता है ना, वो तो भी मार्क्स के ही मिलेंगे, ऐसा थोड़े कि फ्री में बनाना है इसको, मार्क्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे।
तो सबसे पहले क्या करते हैं, माइंड लगाएंगे कि A vector cross B vector का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है और A vector dot B vector का फार्मूला क्या होता है। पढ़े हो ना कि A vector cross B vector का फार्मूला होता है A vector dot B vector dot sine theta होता है ना। और ये भी जानते हो कि A vector dot B vector का फार्मूला होता है A vector B vector into cos theta, सबको पता है। तो वही सेम फार्मूला लगाएंगे। ये है आपका एल एच एस और ये है आर एच एस, सिद्ध करना है। हम चलते हैं एल एच एस से, एल एच एस से, ठीक है। तो एल एच एस क्या है, A vector cross B vector का square plus A vector dot B vector का स्क्वायर, ये लिखो जो गिवन है। तो A vector cross B vector का फॉर्मूला होता है A vector dot B vector into sine theta, इसका क्या कर देंगे स्क्वायर, प्लस इसको भी A vector B vector cos theta का स्क्वायर। यहाँ से देखो अब क्या करेंगे कि सबका स्क्वायर है ना, सब तो गुना में ही है, तो A square into B square हो जाएगा और साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, प्लस यहाँ से करेंगे तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर और ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। हम क्या करते हैं, ध्यान देना, सब पे स्क्वायर है ना, सब पे स्क्वायर है, ऐसा तो नहीं है कि सिंगल सिंगल है। तो हम क्या करते हैं कि A square plus A, A square into B square, A square into B square दोनों में कॉमन है, ले लेंगे। ये देखो कॉमन हमने ले लिया, बच क्या गया sine square theta plus cos square theta. अब क्या करेंगे हम, फार्मूला लगा देंगे। त्रिकोणमिति का जान तो कहीं नहीं छूटता है, समझ गए। ये देखो sine square theta plus cos square theta का फार्मूला एक होता है। अब करेंगे क्या, इनको गुना कर देंगे, A square into B square. देखो आपका आर एच एस आ गया, प्रूफ हो गया। I hope कि आप लोग क्वेश्चन नंबर थ्री समझ में आ गया होगा। अब चलिए आपका क्वेश्चन नंबर फोर है कि सिद्ध करें कि A vector cross B vector का square equal to A vector dot A vector, A vector dot B vector, A vector dot B vector, B vector dot B vector. ठीक है, चलो इसे सॉल्व करते हैं। बहुत ही इजी है, ध्यान से देखना होगा और इम्पोर्टेंट भी बहुत ज़्यादा है भाई, ध्यान देना। एल एच एस और आर एच एस, हम चलते हैं एल एच एस से, ठीक है।
एल एच एस क्या है, ए वेक्टर डॉट क्रॉस है ना, क्रॉस बी वेक्टर का स्क्वायर, यानी इसको दो बार लिख सकते हैं, A vector cross B vector dot A vector cross B vector. Okay, अब देखो इसका फॉर्मूला भी क्वेश्चन नंबर थ्री में पढ़े हो, लिखो क्या होता है, A vector B vector cos, cos की साइन होता है, साइन होता है ना, साइन होता है, sine theta into N cap होता है। वहाँ पर कैप नहीं लिख रहे थे, एन कैप, लेकिन मेन जो फार्मूला होता है यही फार्मूला होता है। यहाँ पर फार्मूला का आवश्यकता हुई इसलिए लिख रहे हैं। एन कैप क्यों नहीं लिखते हैं, क्योंकि इकाई सदिश है इसलिए उसका वैल्यू वन होता है, इसलिए लिखा नहीं जाता, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जरूरत है तो लिख देते हैं ताकि आप कन्फ्यूजन में न रहे। बी कैप साइन थीटा और एन कैप, इन दोनों को मल्टीपल कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, इसको मल्टीपल करेंगे तो A B sine theta N cap into ये भी होगा A B sine theta N cap, ठीक है। अब क्या करते हैं, इनको भी गुना कर देते हैं, A square B square sine square theta हो जाएगा और ए एन कैप का स्क्वायर, और एन कैप का स्क्वायर का वैल्यू वन होता है, सबको पता है क्योंकि इकाई सदिश है, यानी आ गया A square B square sine square theta. अब हम क्या करते हैं कि A square B square sine square theta का फॉर्मूला होता है one minus cos square theta. ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखो हमें इस तरह से प्रूफ करना है और ये तो प्रूफ हुआ नहीं था, इसको और आगे बढ़ाते हैं फार्मूला पर लेकर के, एक बार इनके साथ मल्टीपल और एक बार इनके साथ मल्टीपल कर दो, A square B square minus A square B square cos square theta. अब देखो क्या करते हैं, यहाँ से ध्यान देना, A square B square minus, ये देखो यहाँ से यहाँ तक का फार्मूला क्या होता है, उसके बदले हम A vector dot B vector लिख लें क्या। अब आपको सर कैसे, आपको पढ़ाए थे अभी कि A vector dot B vector का फार्मूला होता है A vector B vector cos theta होता है, यानी इसको हल करोगे तो ए बी कॉस थीटा आएगा, तो ए बी कॉस थीटा के बदले इतना लिख सकते हैं। और यहाँ देख रहे हैं कि सब पर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे, ठीक है, समझ रहे हो ना, ब्लर हो गया क्या फिर से, अब दिख रहा होगा, ठीक है, तो इतना हम लिख सकते हैं। अब देखो तो A square into B square है और यहाँ पर ए इंटू बी है ना, इसका स्क्वायर है। अब हम क्या कर लें, यदि मान लो कि इसको हम क्या करते हैं ए इंटू ए, यानी ये वेक्टर इंटू ए वेक्टर ऐसा लिख सकते हैं, into B vector dot B vector लिख सकते हैं, और इसे दो वो लिख लेंगे, A vector dot B vector, A vector dot B vector. अब इसको क्या करना है, डिटर्मिनेंट्स के फॉर्म में चेंज कर देना है। चेंज कर देंगे, पहले A vector dot A vector, ठीक है, उसके बाद ये क्या है, B vector dot B vector ना, इसके बाद ये लिखेंगे A vector dot B vector, उसके बाद A vector dot B vector, और इसको यहाँ लिख लेंगे B vector dot B vector. मतलब कि जब इनको और इनको गुना कराओगे ए आ गया, इसको इसको गुना कराओगे ए आ जाएगा, बीच में माइनस लग जाता है। अब हो सकता है आपको ए बातें नहीं लिखना आ रहा होगा, सर जी ऐसे रहेगा तो कैसे डिटर्मिनेंट्स में लिखते हैं। ए जो होता है ना उसको तिरछा तिरछे लिख लो, और ए जो होता है तिरछा तिरछे लिख लो, हो जाएगा। समझ गए ना। तो ये देखो प्रूफ हो गया। I hope कि आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फोर तक आप लोगों को समझ में आया होगा। तो वेक्टर बहुत ईजी है, थोड़ा सा ध्यान दोगे तो सारे क्वेश्चन बन जाएगा। और जो हम सीरीज चला रहे हैं ना, इन और तीन या चार वीडियो लाएंगे, यानी दस से पंद्रह क्वेश्चन करा देंगे, तो समझो कि आपका वेक्टर से एक भी प्रश्न छूटने वाला नहीं है। तो जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दो, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज ला रहे हैं, तो शेयर करते रहो। Thank you so much.